अमस्कार मैं हूँ गजेंदर सिंग और आप खुल चुके हैं निउस डिगी मेरे पीछे आप देख सकते हैं ये जूम करके एक बार दिखाईए जो आपको मंदिर की उपरी सतय दिखाई दे रही होगी जो थोड़ा थोड़ा आपको राम मंदिर दिखाई दे रहा है यही है वो मंदिर जिसमें 22 तारीको प्राण प्रतिस्टा का कारिकरम होना है और 30 तारीक से आम जंता के लिए यह खुल जाएगा और राम के दर्शन लोग कर पाएंगे मगर अभी यहाँ पर पुलिस ने पूरी एंटरी को रोका हुआ है सब लोगों को रोका हुआ है क्योंकि कल का दिन ही बीच में और 22 तारीको प्राण प्रतिस्टा का कारिकरम होना है यहाँ पर पीछे देखिए बहुत सारे शुदालू आये हुए है जगे जगे से लोग आ पहले दर्शन किये देखिए है यह मंदिर है राम जनम भूमी मंदिर है कैसा लगा देखिए बहुत अच्छा लगा बहुत अच्छा लगा बहुत अच्छा बहुत सो भाय की बात है कि प्रफु राम की किरपा हुई तो हमने आके देखें मंदिर को बहुत आनंद बहुत ख प्रबीन चोदरे कहा से बस्ती जिले बस्ती जेले से बस्ती जेले से बस्ती बडने किते है बडिया है चानी कमणे लगates घ्ट के शाड़ी मोड एम लोग बस्तेफ मंधिन पारहे तक कहा थे अच्छा नग आ थेगगे दोस्तीी समाछिड इसके अप किस्ता करेक्रों expensive किर मिरा नाम साईली चाहिए क कैसा लग रहा काऊगा आ मंदिर बनकें मतलब साहिली चौधरी है कैसा लग रहा है राममंदिर बन के मतलब पात सो साल का इंतजार खती है एक पॉजिटिविटी एनर्जी आई है मतलब ऑवियसली कि इतने दिनों की प्रतिक्षा आखिरकार खतम हुई और राममंदिर हमारी ही सिटी के एकदम अजपास ही बन गया हम लोग बस्ती से बिलाओं करते हैं हाँ जी बिल्कुल पास में ही रहते हमें हाडली 60 किलो मीटर है तो एक हम लोगों को खुद को पॉजिटीव फील आ रहे ही कि हां रामंदिर हमारे आसपास ही बन गया है तो एक हिंदूों के लिए एक प्राउड मुवमेंट है आप रहते ही रा परिवार के साथ हैं दचेमिच परिवार के साथ हैं हमें लोग अंगंभर पास नहीं रहते तो कभी भी हांते कर लेंगे और भी हा पर बहुत सारे लोग इंसे बात करते हैं आईए यहां ज़िदूर दूर छे आ आपको हिंदी, कोई नहीं, तमिल से भी आये हैं लोग दर्शन करने के लिए बहुत बहुत दूर से यहां पर पदार हैं, आप यह देख सकते हैं कि पीछे जमावडा है लोगों का, और आई इधर कुछ लोग हैं, उनसे बात कर लेते हैं, कहां से आये हैं, हम आयोद्या के र सबस्क्राइब के बाद ही आना कि वैरिक लेकिन हम लोग बच गोमने निकले, उनसे आप तो यहीं रहने हैं, बिलकुल, हम लोग तो बहुत शुभागे साल यह हैं, कि एधर में रहने बाले हैं, और हम ऐसा आते जाते है, यहां पर, कब से रह रहा है? यहां हमारा तो जनम कि एक तर्फ नहीं है लेकिन थार्टी साल तो हो गया मुझे तीस साल तो टिस साल में कैसे देखा है आप ना यादे सबसे पहले लुगे तो बहुत सारी चीज़े याद है कि एधा में यह सब आद देख रही है एक बड़ा अजब नजारा है इसके पहले हम लोग क्या आते थ हम लोग जब राम जी की पैड़ी पे आते थे तो वहां पे समाझ लेजिए कि बाएक सी जब खड़े होते थे तो दस मिनट खड़ा नहीं हो सकते थे इतनी गंदगी ना पानी का पहाव बिलकुल काई मिट्टे जमी गोबार और गेरा बहुत सारी गंदगियां बनी रहती थी आज जब से योगी जी आए हैं मोदी जी आए हैं तो योगी जी ने अयुद्या का एक भब नजारा दे दिया है आज वही परियाटा नस्ताल बन गया है वही हम लोगों की तस्वीरें खीचने लाइक बन गयी है यह सुन्दरता के लिए हम तो योगी और मोदी जी का बहु की चीज़ देखते हैं यहां तो लोग योगी और मोदी कोई आम इंसान नहीं है यह सिदे आउतार है किसी के तभी यह इतने बड़े-बड़े फैसले लेते हैं और यह काम करते हैं जैसे मंदिर को इन्होंने बनवा दिया है जी जी बहुत सारी लोग सवाल भी उठाते हैं मं इसलिए जो भी संत हों महन तो हों सबका यहां पर स्वागत है रश्ट द्वारा बुलाया गया है सब लोग आए हम तो यही कहेंगे बाकी सवाल उठाने को तो हम ऐसा बगवान राम पर जिनका मंदिर राज बना है लोग सवाल इन पर भी उठाते रहें तो इसके लिए क्य सबके लिए दर्शन उसके बाद आप भी अपने प्रभु श्री राम के दर्शन कर पाएंगे उससे पहले हम आपको कुछ लोगों से बात तो कराई रहे थे तब तक के लिए हमारे साथ जुड़े रहे है केमरा परशन आनंद के साथ मैं गजेंद्र सिंग आयोग्या